Hello Dosto, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल APPRENTICESHIP GUIDE, जिसमें है ऑल अबाउट APPRENTICESHIP training.
तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे एनटीपीसी लिमिटेड की ओर से निकाली गई एक और परमानेंट भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, National Thermal Power Corporation India Limited जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइजेज है, इसके न्यू दिल्ली ऑफिस की ओर से फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस भर्ती निकाली गई, जिसमें असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव पदों के लिए यहाँ पे भर्ती की जाएगी। टोटल अपन वैकेंसीज की बात करें तो वैकेंसीज है 223 पदों के लिए निकाली गई। जिन कैंडिडेट्स के पास में भी इंजीनियरिंग में डिग्री है वो कैंडिडेट इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो चलेंगे हम इसकी Official website पे और जानेंगे कि इसमें इसके नोटिफिकेशन में क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है, एज लिमिट क्या रखी गई है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगी, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कैटेगरी वाइज जो रिजर्वेशन की स्थिति है वो क्या रखी गई है, सारी जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। दोस्तों apprentice training और टेक्निकल सरकारी जॉब्स की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन पर क्लिक कर नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि वीडियो के माध्यम से आप तक सारी जानकारी पहुंचते रहे। दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर ले, जिस पे भी हम लगातार जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स आती है वो आप तक पहुंचाता रहता हूं। दोस्तों यदि आप बैंकिंग सेक्टर और अदर फाइनेंशियल सेक्टर से जुड़ी रिक्रूटमेंट्स की लेटेस्ट अपडेट प्राप्त करना चाहते हो तो आप हमारे another YouTube channel banking jobs guide को सब्सक्राइब कर ले, जिस पे मैं बैंकिंग सेक्टर में निकलने वाली भर्तियों की जानकारी आप तक पहुंचाता रहता हूं। दोस्तों हम आ गए हैं इसकी Official website पे एनटीपीसी के कैरियर सेक्शन में। यहाँ पे जैसे आप आओगे तो यहाँ पे आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ recruitment of assistant executive on fixed term basis. अब चलते हैं, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। इसमें जैसे आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करोगे तो यहाँ पे आप देखोगे NTPC limited is a largest integrated energy company with install capacity, ये आगे कैपेसिटी दी हुई है। इसके द्वारा जो एन भर्ती निकाली गई उसके बारे में यहाँ पे आप देख सकते हो NTPC is looking for assistant executive on fixed term basis as per details given below, यानी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव के पदों के लिए VACANCY निकाली गई जो कि फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस भर्ती होगी। पोस्ट का नाम है असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव ऑपरेशंस और टोटल वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पे 223 VACANCY निकाली गई निकाली गई है। अब एजुकेशन और क्वालिफिकेशन की बात करें तो degree in degree in electrical mechanical engineering from a recognise university या इंस्टीट्यूट, यानी कैंडिडेट के पास में इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी जरूरी। एक्सपीरियंस प्रोफाइल की बात करें तो कैंडिडेट है उसके पास कम से कम एक साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होना जरूरी है ऑपरेशन या मेंटेनेंस पावर प्लांट में। उसके बाद टेन्योर ऑफ एंगेजमेंट यानी कितने समय के लिए कैंडिडेट को यहाँ पे हायर किया जाएगा, तो तीन साल के लिए यहाँ कैंडिडेट को हायर किया गया है, जिसको आगे दो साल तक और एक्सटेंड किया जा सकता है, यानी टोटल पाँच साल के लिए कैंडिडेट को इसमें रखा जा सकता है। एज लिमिट की अपने यहाँ पे बात करें तो अपर एज लिमिट यहाँ पे पैंतीस वर्ष रखी गई है। अब यानी यहाँ पे टोटल रिम्यूनरेशन की बात करें तो यहाँ पे कैंडिडेट को फिक्स मंथली कंसोलिडेटेड अमाउंट वो पचपन हज़ार रुपये मिलेंगे। इसके साथ ही जो एच आर और company accommodation, night shift, entertainment allowance और जो मेडिकल फैसिलिटी, इसके साथ जो सेल्फ स्पाउस और जो दो चिल्ड्रन है उनके लिए मेडिकल फैसिलिटी भी यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब अपन यहाँ पे रिजर्वेशन वाइज वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पे अनरिजर्व की टोटल 98 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की 22 है, ओबीसी की 40 है, एससी की 39 है, एसटी की 24 है। टोटल 223 VACANCY यहाँ पे रखी गई है, जिसमें फिजिकल डिसेबल पर्सन है उनके लिए भी यहाँ पे VACANCY को शामिल किया गया। हेल्थ की बात करें तो कैंडिडेट है वो मेडिकली फिट होना जरूरी है। ज्वाइनिंग से पहले एनटीपीसी हॉस्पिटल्स के द्वारा कैंडिडेट का मेडिकल एग्जामिनेशन करवाया जाएगा, जिसकी सारी जानकारी आपको इसकी Official website careers dot N T P C dot co dot in पे देखने को मिल जाएगी। अब जनरल कंडीशंस की बात करें तो only Indian nationals are eligible to apply, यानी ऑल इंडिया के कैंडिडेट है इसमें एप्लीकेशन फॉर्म वो सबमिट कर सकते हैं। कैंडिडेट है उनके मिनिमम 40% मार्क्स इंजीनियरिंग की डिग्री में होने ज़रूरी है। S C S T physical disable persons हैं वो सिर्फ ओनली पासिंग मार्क्स ही उनके लिए रखे गए हैं। जो अदर कैटेगरी है उनके लिए 40% मार्क्स रखा गया है। कैंडिडेट है उनको जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय जो एक्सपीरियंस मांगा गया वो एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। उसके बाद में यहाँ पे एस सी एस टी के कैंडिडेट को 5 साल की छूट मिलेगी एज में, और ओबीसी के कैंडिडेट को 3 साल की, और जो अदर कैटेगरी physical physical disable person है उनको 10 साल की यहाँ पे छूट दी जाएगी। उसके बाद में यहाँ पे पोस्टिंग है वो कैंडिडेट की, जो कि एनटीपीसी के जितने स्टेशन प्रोजेक्ट या सब्सिडरीज हैं उसमें कहीं पे भी कैंडिडेट की यहाँ पे पोस्टिंग कर दी जाएगी। उसके बाद में हाउ टू अप्लाई, तो जो भी कैंडिडेट सारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कंप्लीट करते हैं वो W W dot careers dot N T P C dot co dot in की Official website पर जाके इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म और सबमिट कर सकते हैं। इसके लिए कैंडिडेट के पास वैलिड ईमेल आईडी होना ज़रूरी है। इसमें एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इसमें तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी रखी गई है। इसमें S C S T physical disable person ex serviceman और फीमेल कैंडिडेट है वो यहाँ पे एग्जम्प्टेड रखेंगे, उनको फ़ी का पेमेंट नहीं करना। पेमेंट ऑफलाइन मोड में यदि आप पेमेंट करते हो तो यहाँ पे ऑफलाइन उसका ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें बैंक अकाउंट नंबर दिया हुआ है, इसमें आपको ऑफलाइन पेमेंट है वो आपको करना है। उसके बाद ऑनलाइन आप मोड मोड में पेमेंट करते हो, आप नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो। एप्लीकेशन फॉर्म भरने के बाद में आपको जो एप्लीकेशन नंबर जनरेट होंगे उसकी कॉपी आपको डाउनलोड कर लेनी है, जो फ्यूचर रेफरेंस में आपके काम आएंगे। हार्ड कॉपी भेजने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। अब इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट की डेट है पच्चीस एक दो हज़ार चौबीस रखी गई है। लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन की वो आठ दो दो हज़ार चौबीस रखी गई है। तो दोस्तों इस पीडीएफ का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जहां से आप इसको डाउनलोड करके केयरफुली रीड कर सकते हो। हालांकि ये भर्ती है फिक्स टर्म कॉन्ट्रैक्ट बेसिस भर्ती निकाली गई है, लेकिन इसमें कैंडिडेट को जो पे स्केल है वो काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। इसके साथ ही ऑल इंडिया के कैंडिडेट है उसको यहाँ पे एलिजिबल माना गया। तो जो भी सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कंप्लीट करते हैं वो कैंडिडेट इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म वो सबमिट कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करना, कोई क्वेरी हो कमेंट करके बताना। धन्यवाद।